प्रेस दे बेल आइकन ओन दे यूट्यूब आप और नेवर मिस अनादर अपडेट हेलो फ्रेंज स्वागत है आपका किरिकेट फिल्टर पर 2008 से लेकर अभी तक कोलकाता नाइट राइडर आईपिल खेल रही है अपने खिलाडियों के सांदार परदरसन के करण टीम लगातार चर्चा में बनी रहती है आज मैं आप सभी को कोलकाता नाइट राइडर से जुरे कुछ रोचक फैक्स बताऊंगा कोलकाता नाइट राइडर के पाले कप्तान सौरव गांगुली थे 2008 में केकेयार ने उन्हें अपना आइकन खिलाडी चुना था क्या आपको पता है कोलकाता नाइट राइडर में नाइट राइडर सब्द कहां से लिया गया है केकेयार का नाइट रैडर सब्द 80 के दसक में अमेरिका के महसूर टिवी सीरीज नाइट रैडर से लिया गया है केकेयार टीम को सारुक खान की कमपनी रेड चिलीज इंटर्टेन्मेंट ने जुही चावला और उनके पती के साथ मिल कर 75 मिलियन डॉलर में खड़िदा था का सबसे बरा एस्टेडियम है केकेयार की टीम ने अभी तक दो बार आईपेल की ट्रोफी जीता है केकेयार टीम के दो बर चंपियंस बनने के अलावा भी प्रदरसन बहुत ही सांदार रहा है टीम दो बार प्ले आप्स में भी पहुँची है केकेयार टीम के पहले कोद जॉन बुकानन थे केकेयार टीम का सबसे खराब परदरसन 2009 में रहा था IPL 2011 में केकेयार में पूरी तबदिली हो गई और सौरब गंगुली को आक्षन में खरीदा ही नहीं गया था जिसके कारण बंगाल और भारत के कई हिस्सों में बिरुत परदरसन भी हुए थे जिसमें नो दादा नो केकेयार का नारा भी लगा था IPL 2011 में सौरब गंगुली के हटने के बाद गोतम गंबीर को कोलकाता नेटरेडरस का कपतान बनाया गया जिसके कपतानी में केकेयार ने बेहतरीन परदरसन किया था क्या आपको पता है केकेयार ने 2012 में जो IPL ट्रोफी जीता था उसमें मैन अब दा मैच कौन था उसमें मैन अब दा मैच मनमिंदर विसला थी जिनें ब्रेडन मेकलम के जगा पे खिलाया गया था अभी केकयार के कोच जेक केलिस है और कपतान दिनेस कार्तिक है और टीम IPL में अच्छा भी कर रही है और आसा करूंगा कि टीम IPL में अच्छा करें आज की वीडियो में फिलाल इतना ही अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है विडियो को लाइक करें दोस्तों के साथ सेयर करें और क्रिकेट फिल्टर को सब्सक्राइब करें